Hello friends, welcome and welcome back my YouTube channel Nandini Shukla. मैं हूँ नंदिनी। और फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। सो, आज आर्या के पापा ने बोला है कि चलो कुछ मीठा बनाते हैं। एक्चुअली वो कल रात में वापस आ गए थे और आर्या के तो खुशी का ठिकाना ही नहीं है जब से उसके पापा आए हैं, उन्हीं के पास है। तो मीठे में मैंने सोचा झटपट क्या बन सकता है, फिर मैं आज जा रही हूँ सूजी का हलवा बनाने। उनका ये मन था खाने का। सो चलते हैं, मिलते हैं फिर वहीं पर बनाते हैं झटपट सूजी का हलवा। Okay, let's go start.
So friends, यहाँ लिया है मैंने सूजी, इसे रवा भी बोलते हैं, और ये लिया है कद्दूकस किया हुआ गरी, ये लिया है चीनी और ये लिया है घी, देसी घी। अब इससे बनाएंगे। ये हो गई है पूरी हमारा सामान रेडी। अब इस कढ़ाई रखेंगे और घी डालेंगे उसमें, उसके बाद रवा डालेंगे। ये देखिए मैंने डाल दिया है। सूट करने के लिए भूल गई थी, एक्चुअली इतनी आदत नहीं है तो भूल जाते हैं। इसमें पहले कढ़ाई रखी थी, इसमें फिर घी डाला था, फिर ये रवा डाला था। अब इसको चलाते रहेंगे प्रॉपरली, जिससे कि हमारा ये लगे नहीं। रवा धीमी आंच में करके इसको कलारते रहेंगे। ये देखिए मैं कलार रही हूँ। अब इसको धीमा धीमा बिल्कुल करेंगे, जिससे कि ये लगे नहीं बिल्कुल भी कढ़ाई में। ये आज दूध से बनाऊंगी मैं, दूध और पानी मिक्स करके। कहीं कहीं पानी से बनाते हैं, लेकिन दूध से बनाओ तो अच्छा टेस्ट आता है। ये मैंने देखिए निकाल लिया है सूजी पहले, फिर इसमें डालूंगी। ये मैंने जहाँ मैं पहले रहती थी जामनगर में, गुजरात में, वहाँ आंटी हैं एक, उनसे सीखा था मैंने दूध से सूजी का हलवा बनाना। ये देखिए मैंने डाल दिया है, चीनी भी डाल दी है। अब ये जब गर्म हो जाएगा, खौलेगा, ये देखिए अब मैंने रवा भी डाल दिया है। अब रवा डालने के बाद अब इसको अच्छी तरीके मिक्स करेंगे, इसमें एक भी रह न जाए। अब ये मिक्स करते करते चलाते रहना है प्रॉपरली, जिससे ये अच्छी तरीके से बने, वरना ये नीचे लगने लगेगा उसमें। इसको पूरा टाइम बस हमें चलाते ही रहना है। देखिए मैं चला रही हूँ, लगभग रेडी है। फिर इसमें घी डालना है और मैंने टू टेबल स्पून इसमें घी डाल दिया है। और अब ये घी डालने के बाद भी बिल्कुल प्रॉपर चलाना है इसको। अब देखिए मैं बिल्कुल प्रॉपरली इसको चला रही हूँ।
चलाते रहेंगे तो ये लगेगा नहीं, वरना ये फिर लग जाता है। और ये देखिए मैंने डाल दिया है गरी ऊपर से, इसमें जो मैंने कद्दूकस की थी ये हो चुका है हमारा सूजी का हलवा बनके रेडी। सो देखिए कितनी जल्दी बन गया, मीठे का मीठा हो गया और जल्दी से बन भी गया। अब ये देखिए मैं कर रही हूँ, सबको बाउल में रख के दूँगी सबको। ये देखिए अब मैं रख रही हूँ सारे बाउल में, तीन लोग हैं, तीनों लोग को दूँगी जल्दी जल्दी से रख के। आप भी ट्राई करिएगा कैसा लगा, दूध से बनाइएगा सूजी का हलवा, अच्छा टेस्ट आता है। उससे पानी वाले से थोड़ा डिफरेंट टेस्ट रहता है और अच्छा टेस्ट रहता है। एक बार आप ज़रूर से ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। अब ये देखिए मैं मेरी लगभग मैंने रख लिया है, मैं गरी डाल रही हूँ ऊपर से और इसके बाद अब मैं सबको दे दूँगी जाके। और फ्रेंड्स आप अगर चैनल SBCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ SBCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए जिससे नोटिफिकेशन मिले। ये देखिए रेडी हो चुका है हमारा सूजी का हलवा बन करके।
सो फ्रेंड्स, आप लोगों ने देखा कि मैंने बनाया आज सूजी का हलवा, जिसे रवा भी बोलते हैं। ये हलवा बनके रेडी है। अब मैंने सबको दे दिया है, अब मैं खाऊंगी। अगर आर्या को पसंद होगा तो वो भी खाएगी। देखते हैं उसे पसंद आता है कि नहीं। खाओगे बेटा आप? आर्या, आपको खाना है? अच्छा लग रहा है?
अब देखिए आर्या यहाँ पर खा रही हैं, खा नहीं पा रही हैं। मेरा वाला बाउल जो था वो ले लिया इन्होंने। <clears throat> बोल रही थी मैं खाऊंगी मैं खाऊंगी, अपने हाथ से खाऊंगी। अभी देखिए खा भी नहीं पा रही, गिरा रही हैं और <laughs> एक भी स्पून में कुछ आ भी नहीं रहा है इनके, बट इनको अब खाना अपने ही हाथ से है। देखिए कुछ भी नहीं जा रहा है, अब गया। <laughs> बस थोड़ा सा खाई, बस उसको पसंद नहीं है ज़्यादा।
तो फ्रेंड्स, ये था मेरा evening routine. अभी मैं बनाऊंगी चाय। अभी चाय बनी नहीं है, शाम के देख बताती हूँ टाइम कितना हुआ है। साढ़े पाँच बज गए हैं। मोस्टली इतने टाइम तक चाय बन जाती है, लेकिन आज क्या हो गया। सो, मैं बनाऊंगी अभी चाय थोड़ी देर में। कैसा लगा आपको आज का ब्लॉग ज़रूर देख के बताइएगा। सो फ्रेंड्स, मेरे वीडियो को LIKE करें, ज़्यादा से ज़्यादा COMMENT करें, SHARE करें और SUBSCRIBE करना ना भूलें मेरे चैनल को। ओके, फिर मिलते हैं नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।